बिधूड़ी जी-उदयभान जी, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। हम आपसे ऐसा क्यों कह रहे हैं, चलिए समझते हैं आईना के इस विशेष एपिसोड में। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इंडिया समाचार 27 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ स्वाति ठाकुर। जुबान में ईमान है तो समझिए इकबाल है, जुबान बेलगाम है तो मानकर चलिए कि बेईमान है। सियासत में आप जुबान से बनते हैं और जुबान से ही बिगड़ जाते हैं। अजीब सी होती है ना जुबान, गलत चल जाए तो कटार, बदतमीज हो जाए तो सब आर पार। जिगर मुरादाबादी कहते हैं कि तेरे जमाल की तस्वीर खींच दूं लेकिन ज़बां में आंख नहीं होती और जुबान नहीं होती। मिर्जा गालिब ने भी जुबान पर क्या खूब लिखा है कि मैं भी मुंह में जुबान रखता हूँ, काश पूछो कि मुआद क्या है। मीर तकी मीर ने जुबान पर जो लिखा वो भी आपको सुना देते हैं। लिखते हैं कि गुफ्तगू रेखते में हमसे न कर, ये हमारी जुबान है प्यारे। बोल में मोहब्बत से आप किसी को अपना बना सकते हैं, अहंकार आ जाए तो खुद कहीं खो जाते हैं। जुबान पर काबू रखकर आप अटल बन जाते हैं, मीठी कर जुबान आप मनमोहक कहलाते हैं। संजीदगी रखकर आप चंद्रशेखर हो जाते हैं। सियासत में शब्दों के तीर गंभीर होने चाहिए, अधीर नहीं। भारतीय जनता पार्टी सांसद ramesh bidhuri और हरियाणा कांग्रेस अध्यक्ष उदयभान ने जो बोला वो बदतमीजी और बदजुबानी की श्रेणी में आता है। आजाद भारत का इतिहास पटा पड़ा है उन भाषाओं में जिनमें आलोचना के साथ संजीदगी है, आरोपों के साथ तमीज है। ramesh bidhuri और उदयभान जैसे नेताओं को आईना दिखाने वाले कुछ भाषणों का जिक्र मैं आपके साथ यहाँ पर करूंगी। उनसे पहले भारत के लोकतांत्रिक इतिहास की एक याद का जिक्र यहाँ पर जरूरी है। एक बार देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जनसंघ की आलोचना की तो अटल ने कहा, मैं जानता हूं कि नेहरू जी रोज नेहरू जी रोज शीर्षन करते हैं, वो शीर्षन करें, मुझे कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन मेरी पार्टी की तस्वीर उल्टी ना देखें। ये सुनते ही जवाहरलाल नेहरू ठहाका मारकर हंस पड़ते हैं। इसे कहते हैं आलोचना का स्तर। एक और किस्से का जिक्र करना जरूरी है। नेहरू और अटल सियासत में एक दूसरे के विरोधी रहे हैं, लेकिन सच ये है कि पंडित जी अटल के मुरीद थे। एक बार नेहरू जी ने भारत यात्रा पर आए और ब्रिटिश प्रधानमंत्री से वाजपेयी को मिलवाते हुए कहा कि इनसे मिलिए, ये विपक्ष के उभरते हुए युवा नेता हैं, हमेशा मेरी आलोचना करते हैं, लेकिन इनमें भविष्य की बहुत सारी संभावनाएं हैं। देखिए, ध्यान दीजिए, इन दोनों किस्सों में दो राजनीतिक विरोधी हैं, लेकिन किसी के शब्द, किसी के भी शब्द ओछे नहीं हैं। शब्दों से मान होता है और शब्दों का भी मान होता है।
Ramesh Bidhuri और उदयभान को समझने की जरूरत है कि आपके शब्द किसी और के नहीं हैं, आपका ही अपमान कर रहे हैं। राजनीति में शिष्टाचार जरूरी है। याद रखिए, आपकी बदजुबानी गर्त में पहुंचती है। भारत की लोकतांत्रिक और संसदीय परंपरा के कई सारे ऐसे उदाहरण हैं जो संसद के अंदर और बाहर शब्दों का संसार जिनमें रचा गया है। गीता की गूंज और गुलाब की गंध में लिपटी आलोचना, शेरो शायरी के साथ पलटवार, सब कुछ तो देखा है हमने। फिर पंद्रहवीं लोकसभा के दौरान यूपीए का शासन था, सबसे बड़ी पार्टी उस वक्त कांग्रेस थी और विपक्ष में भारतीय जनता पार्टी के आ, के आरोपों का दौर था। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच अक्सर अक्सर वाक्य युद्ध होता रहता था। ये उसी दौर की बात है जब सुषमा स्वराज और तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के बीच शेरो शायरी का दौर चला। संसद में एक बहस के दौरान मनमोहन सिंह ने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए मिर्जा गालिब का मशहूर शेर पढ़ डाला। उन्होंने कहा कि हमको उनसे वफा की क्या उम्मीद जो नहीं जानते वफा क्या है। इसके जवाब में सुषमा स्वराज ने कहा कि अगर शेर का जवाब दूसरे शेर से नहीं दिया तो क्या काम किया। इसके बाद उन्होंने बशीर बद्र की मशहूर रचना पढ़ दी, कुछ तो मजबूरियां रही होंगी उनमें, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता। सुषमा यही नहीं रुकी, एक और शायराना हमला करते हुए उन्होंने कह डाला कि तुम्हें वफा याद नहीं, हमें जफा याद नहीं, जिंदगी और मौत के दो ही तराने हैं, एक तुम्हें याद नहीं, एक हमें याद नहीं। भारत का मजबूत लोकतंत्र नई संसद में प्रवेश कर चुका है। वक्त का तकाजा है कि भारतीय राजनीति में शिष्टाचार की याद दिलाई जाए। 21 अगस्त 1963 को लोकसभा में अपने भाषण में राम मोहन लोहिया ने कांग्रेस सरकार पर जमकर हमला बोला था। लोहिया ने कहा था कि देश की 60% आबादी हर दिन तीन आना प्रति पर जीवन यापन कर रही है और प्रधानमंत्री के कुत्ते पर हर दिन तीन रुपए खर्च हो रहे हैं। बहस हुई, पक्ष विपक्ष ने हिस्सा लिया, लेकिन गाली गलोच या बदजुबानी बिल्कुल भी नहीं थी। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर देश के उन नेताओं में गिने जाते हैं जिनकी पहचान स्पष्ट बात कहने के लिए रही। उनके संसद में कई सारे ऐसे भाषण हैं, कई ऐसे बड़े-बड़े भाषण हैं जिनमें उन्होंने बहुत ही साफ गोई में से कुछ मुद्दों पर उनके द्वारा बात रखी गई। कारगिल युद्ध के बाद संसद सत्र हुआ। चंद्रशेखर ने कहा, आज भारत और पाकिस्तान बराबर हैं क्योंकि दोनों के पास परमाणु ताकत है। अब लड़ाई की बात अब लड़ाई की बात बंद होनी चाहिए। चंद्रशेखर उन नेताओं में रहे हैं जिनके बयान में आ, कह सकते हैं कि ठसक रही है। पाकिस्तान के खिलाफ युद्ध जीतने के बाद संसद में चंद्रशेखर का खड़े होकर वाजपेयी से कहना कि प्रधानमंत्री जी आप हमसे लड़ लें, पाकिस्तान से ना लड़ें, उनका जिगरा ही दिखता था। इतना ही नहीं, ramesh bidhuri और उदयभान जैसे जैसों को समझाने की यहाँ पर जरूरत है कि मानवता आज खिन्न है, उनका पुजारी सो गया है, शा, जो शांति है आज अशांत हो गई है, उनका रक्षक चला गया है। भाषा आज उदास है क्योंकि शब्दों और तथ्यों से दिवालिया नेता उसका स्तर गिरा रहे हैं। चलिए आईना के विशेष एपिसोड में इतना ही, अभी के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।